रानीखेत नेशनल हाईवे के अधिकारियों, अब तो अपनी आंख कान खोलो। चौखुटिया में सड़क ठेकेदार द्वारा छलनी किया गया पहाड़ दरक कर सड़क पर आया, आसपास के लोग दहशत में। चौखुटिया में इन दिनों एक किलोमीटर लंबी सड़क बन रही है, लेकिन इस सड़क को बनाने में सभी नियम कायदे ताक पर रखे जा रहे हैं। जब भी स्थानीय लोग रानीखेत में नेशनल हाईवे के कार्यालय में एक्शन स्तर के अधिकारियों से ठेकेदार की शिकायत करते हैं तो वे हर बार झूठी दलीलें देकर ठेकेदार का बचाव करते हैं। लेकिन 19 जून को शाम के वक्त जब चौखुटिया में रानीखेत रोड पर एक विशालकाय पहाड़ी भर भराकर सड़क पर आ गिरी तो ठेकेदार की काली करतूतों की पोल खुल गई। इसके बाद लोग यही उम्मीद कर रहे हैं, शायद अब नेशनल हाईवे के अधिकारियों की आंख कान खुले। दरअसल यह हादसा ठेकेदार द्वारा जबरदस्ती पहाड़ को काटने की वजह से हुआ है। जब पहाड़ को काटा जा रहा था तब स्थानीय लोगों ने अधिकारियों को चेताया भी था, लेकिन तब उन्होंने ठेकेदार की काली करतूतों पर पर्दा डाल दिया। पहाड़ी के भयंकर आवाज के साथ गिरने पर आसपास के लोगों की सांसें अटक गई। लोगों का कहना है कि यदि मलबा तेज रफ्तार के साथ नीचे आता तो वह सीधे लोगों के मकान में घुस जाता, जिससे जान माल का काफी नुकसान होता। यहीं पर टैक्सी स्टैंड भी है। वह तो शुक्र है कि लॉकडाउन की वजह से यहां गाड़ियां और लोग नहीं थे। खैर, ठेकेदार ने अपनी काली करतूतों को छिपाने के लिए मलबे को आनन फानन में तीन जेसीबी लगाकर हटवाया गया। स्थानीय विधायक महेश नेगी भी तुरंत घटना स्थल पर पहुंच गए। उन्होंने भी कहा कि ठेकेदार सड़क बनाने में गैर जिम्मेदार पाया गया तो उसके खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाएगा। लेकिन स्थानीय लोगों और जनप्रतिनिधियों के मुंह से बरबस यह निकल गया कि 23 जून को चौखुटिया आने वाले डीएम साहब काश इस वक्त यहां होते तो वे भी लोगों के मुंह से ठेकेदार की काली करतूतों के किस्से सुन लेते।
और भगवान का शुक्र है कि जो अभी ये यहाँ पर रोड टूटी हुई है, यहाँ पर सवेरे के टाइम पर बहुत भीड़ रहती है और भीड़ होने के कारण यहाँ गाड़ियाँ भी खड़ी होती है, स्टैंड भी है वहाँ पर, टैक्सी स्टैंड है। तेज बारिश की वजह से आज वहाँ पर कोई नहीं था, तो जान माल की कोई हानि यहाँ पर नहीं हुई है। अब यहाँ पर हमने तीन जेसीबी इस समय तुरंत लगा रखी है। तीन की तीन की तीन जेसीबी जो लगी है वो रोड खोलने का काम कर रही है। दो एक घंटे के अंदर में है एनएच को चालू करने का काम शुरू कर देंगे।
सर, जो चौखुटिया की रोड बन रही है इसमें कई अनियमितताएं हैं, लोगों की शिकायत है और जब भी पहाड़ भी काट रहे थे तब भी लोगों ने शिकायत की थी और तब जेई ने भी ये कहा था कि पहाड़ बहुत मजबूत है और आज आपके सामने हकीकत दिख गई है। ये ठेकेदार के बारे में सर आप क्या कहना चाहते हैं?
मैं अब ठेकेदार का तो ठेके का काम है, वो अपना काम तो कर ही रहा है। मैं इतना केवल कहना चाहता हूँ, तेज बारिश की वजह से यह टूटने के काम जगह जगह पर हो रही हैं। अगर ठेकेदार कहीं पर अनियमितता करता है तो निश्चित तौर पर उसके खिलाफ भी हम एक्शन करने का काम करेंगे।